मैया मैया, कहाँ हो? जल्दी आओ, मेरे लिए एक पोशाक बना दो सुंदर सी, जैसी वो फ्लॉक आपने अपने लिए बनाई थी।
हाँ लल्ला, बिल्कुल, अभी बना देती हूँ, बस थोड़ा सा इंतज़ार करो, जाकर अपने सखाओं के साथ खेलो, इतने मैं बना देती हूँ। तो देखिएगा यहाँ पर मैंने कपड़ा ले लिया है, एक अस्तर वाला फैब्रिक है, एक ऑर्गेंजा वाला फैब्रिक है, Organza dress बना रहे हैं हम। तो ये सबसे पहले अस्तर वाले फैब्रिक को देख लेते हैं, जो सिल्क वाला फैब्रिक लिया हुआ है मैंने। और यहाँ पर डबल फोल्ड है, इक्कीस इंच, बयालीस इंच का हो जाएगा ये कपड़ा, लेकिन चालीस इंच ही काफ़ी होगा। जॉइंट लगा मैं थोड़ा सा बड़ा होगा, इसलिए थोड़ा सा बड़ा ही रख लिया। चौड़ाई है इसकी साढ़े चार इंच और इतनी ही लंबाई चौड़ाई हमारे ऑर्गेंजा वाले फैब्रिक की। तो ऑर्गेंजा फैब्रिक की ड्रेसेस काफ़ी प्यारी लगती हैं तो मैं लड्डू के लिए भी बनाएँगे तो लड्डू हमारे बहुत सुंदर लगेंगे। तो यहाँ पे इसका उल्टा सीधा तो, तो कुछ दिखता नहीं है, ये फैब्रिक हमारा दोनों तरफ़ से एक जैसा सा ही लगता है। तो सबसे पहले इसको रख लेंगे अस्तर वाले फैब्रिक को और ऑर्गेंजा वाले फैब्रिक को यानी मेन फैब्रिक को रख लेंगे इसके ऊपर और इस साइड से लेके और पूरा बॉटम से और दूसरी साइड तक इसकी तीन साइड पर हम सिलाई लगा लेंगे। ऊपर वाली साइड छोड़कर बॉटम पर और दोनों साइडों पर। तो यहाँ से सिल लेते हैं हम इस तरह से कुछ साइड से सिला और इधर से बॉटम को सिल लेंगे और पूरा दूसरी साइड तक सिल लेंगे। तो यहाँ पे मेरी बॉटम तक हो गई है सिलाई और ये साइड तक हमारा हो गया है। सिलाई को अच्छे से लॉक कर लेंगे। शुरू में एंड में सिलाई को करेंगे अच्छे से पक्का। तो सिलाई हमारी तीन साइड पर लग चुकी है, कुछ इस तरह से दिख भी नहीं रही, वाइट कलर में ही है ना, लेकिन आपको अंदाज़ा हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल जाएगा थोड़ा बहुत उसको छाँट कर हम ठीक कर लेंगे, काट छाँट कर लेंगे इसकी और उसके बाद हम इसको पलट लेंगे। इस तरीके से इसको अच्छे से पलट लेंगे। और गेंजा वाला फैब्रिक थोड़ा सा ये फूला फूला सा हो जाता है थोड़ा सा, तो इसलिए इसको मैं प्रेस लगाकर सेट कर लूँगी। यहाँ पर ये प्रेस लगाने के बाद अच्छे से सेट हो जाएगा। और प्रेस लगाने से, प्रेस लगाने के बाद जो हमारी एक साइड ऊपर ये ओपन रहेगी इसको भी सिलाई लगाकर सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं प्रेस कर लिया और ऊपर की साइड जो एक ओपन रहेगी थी खुली हुई, खुले वाले भाग को भी हमने सिल लिया है। तो ये हमारा कुछ इस तरह से सेट हो जाएगा। जो नीचे वाली किनारी होगी उस पर मैं इस तरह से लेस लगाऊँगी बारीक वाली। आप चाहें तो कोई भी लेस लगा सकते हैं। लेस को मैं यहाँ पर फोल्ड कर लूँगी हल्का सा, जिससे ये ख़राब ना हो। और इससे भी अगर आपके पास और भी कोई लेस है वो भी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बॉटम बॉटम पे इस पर लगा रही हूँ इसको, पूरे पर नीचे लगा लेती हूँ और मैं इसकी दो लाइन लगाऊँगी। सिलाई को अच्छे से लॉक कर लेंगे। तो ये मैंने यहाँ पर दो बार इस लेस को लगा लिया है और अब इसमें हम प्लेट्स डालेंगे। तो हम इस तरह से पकड़कर यहाँ पर चौड़ी चौड़ी प्लेट्स बना लेंगे, जिससे कि हमारी अच्छे से पोशाक का अच्छा सा घेरा आ जाए। इस तरह से दो तीन प्लेट्स एक साथ पकड़कर बना लेंगे। ये फैब्रिक को दबाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, हाथ से अच्छे से दबा कर रखेंगे और दो दो या फिर तीन तीन प्लेट्स एक साथ बना लेंगे। आप चाहें तो एक एक प्लेट भी एक साथ बना सकते हैं। नीचे से ध्यान रखें आप इसके बॉटम की साइड से सभी प्लेट्स एक बराबर आनी चाहिए। ऊपर चाहे थोड़ा बहुत टेढ़ा हो जाएगा तो हम काट कर ठीक कर भी लेंगे। नीचे से एक बराबर आ जाएँ सारी प्लेट और इस तरह से इनको सिल लेंगे। तो यहाँ पर कमर में रखूँगी पाँच इंच, क्योंकि चार नंबर के कान्हा जी के लिए मैं ये पोशाक बना रही हूँ तो कमर पाँच इंच रखेंगे तो वो अच्छे से सेट अच्छे से आ जाएगी कान्हा जी को।
तो प्लेट्स हम तब बनाएँगे मशीन को, यानी पैरों को, इन मशीन के पैरों को तब हम ऊपर उठाएँगे जब सुई हमारी नीचे जाएगी, जिससे कपड़ा हमारा हिलेगा नहीं। तो इसी तरह से पूरे फैब्रिक पर मैं प्लेट डाल लेती हूँ। पाँच इंच कमर चाहिए उसी के हिसाब से। तो इसमें नेफा लगाएँगे, थोड़ी बहुत बड़ी भी हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। नेफा लगाएँगे तो बाँध देंगे तो वो अच्छे से आ ही जाएगी। चलिए तो गाइस जल्दी जल्दी से इसमें प्लेट डाल लेते हैं, फिर देखते हैं क्या करना है। तो ये यहाँ तक प्लेट हो गई हैं और सिलाई को अच्छे से लॉक कर लेते हैं। तो अब इसे इसका घेरा बहुत प्यारा लग रहा है देखने में। वैसे तो ऑर्गेंजा वाला फैब्रिक जो है वीडियो के मुकाबले नॉर्मल में देखने में ज़्यादा प्यारा लगता है। तो अभी हम इसकी प्लेट्स को इस तरह से पकड़ेंगे और पकड़कर यहाँ पर प्रेस हम लगा लेंगे। अस्तर की साइड से प्रेस लगा लेंगे, कभी ऊपर से हमारा फैब्रिक जल जाए। तो प्रेस मैंने लगा ली है, अभी हम इसमें नेफा लगाएँगे। नेफा लगाने के लिए मैंने लगभग डेढ़ पौने दो इंच चौड़ी एक पट्टी ले ली है और जितनी हम कमर रखेंगे उससे डेढ़ दो इंच एक्स्ट्रा लेकर ही पट्टी को रखेंगे। तो यहाँ पे पाँच इंच कमर आ चुकी है और सबसे पहले तो इस हम अपने घेरे को कर देंगे रॉन्ग साइड पर, यानी उल्टा कर देंगे। उसके बाद इस पट्टी को लेंगे, हल्का सा फोल्ड करेंगे इस तरह से साइड से और फोल्ड करने के बाद एक पैर का मार्जिन देते हुए हम यहाँ पर इसे सिल लेंगे। या फिर जो सिलाई हमने नीचे ये प्लेट्स डालने के लिए लगाई है उस सिलाई पर भी लगा सकते हैं। तो पूरे नेफे को इसी तरह से सिल लेंगे हम, कोई से कपड़े को भी ज़्यादा खींचना नहीं है। और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे अब। फिर इधर से भी इतना फोल्ड किया हमने इस तरह से और यहाँ तक सिल लेंगे और अच्छे से लास्ट में सिलाई को हम लॉक कर देंगे। तो ये एक साइड से हमारा नेफा अटैच हो गया है बैक साइड से। और अभी हम कुछ इस तरह से आ जाएगा, सीधी साइड पर करेंगे। तो ये हम नेफे वाले फैब्रिक को ऊपर कर लेंगे कुछ इस तरीके से और यहाँ पर हम अभी बांधने के लिए डोरी ले लेंगे एक। तो ये बांधने के लिए मैंने डोरी ले ली। अगर आपको ये बीच में फैब्रिक थोड़ा मोटा लगे जहाँ पे हमने मार्जिन का फैब्रिक, तो उसे मार्जिन के फैब्रिक को थोड़ा सा काट कर कम कर लें। तो इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे, एक बार फोल्ड करेंगे और दूसरी बार फोल्ड करेंगे और इसके किनारे किनारे पर एक सिलाई लगा लेंगे और शुरू में और लास्ट में अच्छे से सिलाई को लॉक करेंगे। तो यहाँ से एक बार फोल्ड करेंगे और दूसरी बार फोल्ड करेंगे, अच्छे से सिल लेंगे। इस चीज़ का ध्यान रखें, डोरी सिलाई में दबनी नहीं चाहिए, वरना डोरी हमारी अच्छे से सेट होकर नहीं आ पाएगी, वो खींच नहीं पाएगी। इसलिए डोरी का ध्यान रखें, डोरी सिलाई में नहीं दबनी चाहिए। तो अब ये हमारा नेफा अटैच हो चुका है, सिलाई को अच्छे से लॉक कर लेते हैं। तो ये हमारा घेरा हो चुका है कंप्लीट, कुछ इस तरह से इसका लुक आ गया है। और जो डोरी है इसकी हमें डोरी ख़राब हो जाए इस तरह से इसमें नोट लगा लेते हैं दोनों साइड पर। और ये इस तरह से हमारी पोशाक आ गई है। अभी इसका हम टॉप पार्ट बनाएंगे, यानी कि हम ठाकुर जी की चोली बनाएंगे। तो उसके लिए लंबाई रखी है मैंने छः इंच और चौड़ाई रखी है लगभग सवा दो इंच।
तो यहाँ पर इस तरह से हमें प्लेट बना लेनी है। यहाँ पे जो किनारी आएगी, किनारी को डबल फोल्ड कर दूँगी सबसे पहले तो। ये किया हमने डबल फोल्ड और उसके बाद इसके ऊपर से इस तरह से हम प्लेट्स बना लेंगे। तो यहाँ पर हम इतनी प्लेट्स बनाएँगे, लगभग चौड़ाई हम यहाँ पर एक सवा इंच तक ही रखेंगे, उससे ज़्यादा नहीं रखेंगे। तो यहाँ पे इस तरह से चढ़, ऊपर चढ़ाते हुए प्लेट्स में डाल लूँगी। और ऑर्गेंजा का फैब्रिक है, थोड़ा सा रपटेगा भी, थोड़ा सा भागेगा इधर उधर, पर कोई नहीं, पकड़ में आ जाएगा। फिर दूसरी साइड की ये हमारी किनारे आ जाएगी ये, इसको भी डबल फोल्ड कर देंगे पकड़ कर। ये इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे और दूसरी बार फोल्ड कर देंगे इस तरह से। सिर्फ इतनी चौड़ाई हमारे लिए काफ़ी है। दूसरी सिलाई भी लगा लेती हूँ साथ के साथ और इसको नीचे से भी सिल लूँगी। यहाँ से हो गया, नीचे से भी हम इसको प्लेटों को, सारी प्लेट्स को सेट करेंगे और यहाँ पर भी हम एक या दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। तो जल्दी से इसे भी सिल लेते हैं। तो हमारी प्लेट्स डल चुकी हैं, सिलाई भी लग चुकी है और अभी मैंने इसके काट छाँट भी कर दी है, इसको अच्छे से सेट भी कर दिया है। तो ये इस तरह से हमारी प्लेट्स आई हैं, कुछ दिख भी कम रहा है, साइन वाला फैब्रिक है थोड़ा सा, इसलिए कम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मैंने पट्टी रखी है एक इंच चौड़ी लगभग और लंबाई मैंने इसकी काफ़ी रखी है। और इसको फोल्ड करेंगे, फोल्ड करके सेंटर का मार्क लगा लेंगे, जिससे हम इसके इसके बिल्कुल बीचों बीच यहाँ पर अटैच करेंगे। यहाँ पर चोली में हम इसे सिल लेंगे। ये इस तरह से मैंने इसको सिलाई लगा ली और अभी हम इसकी एक बारीक सी पट्टी बना लेंगे। तो यहाँ से शुरू से स्टार्ट करेंगे, एक बार किनारी फोल्ड कर लेंगे और इस तरह से इस साइड से फोल्ड किया, दोनों साइड से डबल फोल्ड करते हुए इस तरह से बारीक सी पट्टी बना लेंगे जो बांधने के काम आएगी। ये डोरी की तरह हो जाएगी कुछ कुछ। इस तरह से पूरी पट्टी को ही हम इस तरह से फोल्ड करके एक साइड से और दूसरी साइड से फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो चलेगा, इसको सिल लेते हैं पूरा। और यहाँ पर भी हमारा ये कुछ इस तरह से ये जो प्लेट्स वाला पार्ट है ये इस पट्टी के अंदर ही कवर हो जाएगा, इसके अंदर होके सेट होके आ जाएगा अच्छे से। तो ये सिलाई लग गई है। तो गाइस ये आसानी से बन जाएगी पोशाक और ऑर्गेंजा का फैब्रिक इतना अच्छा लगता है, बहुत ही प्यारा, तो सभी के लिए अच्छा लगा। मैंने अपने लिए फ्रॉक बनाया था, बाबू के लिए भी बनाऊंगी, तो मैचिंग मैचिंग हमारी ड्रेस हो जाएगी। जब मैं पहनूंगी तभी हमारे बाबू पहनेंगे। तो ये हमारी फ्रॉक और बाबू की ड्रेस दोनों सेम सेम हो जाएगी। तो यहाँ पर ये हमारी चोली लगभग बन चुकी है। तो अभी इसे करते हैं घेरे में अटैच। घेरे को ले लेंगे, इसका सेंटर बनाएंगे। तो अभी हमारा सेंटर निशान हो गया है, बिल्कुल सेंटर पे हम अपने टॉप पार्ट के लिए चोली को इसमें अटैच करेंगे। यहाँ पर से लेंगे लगभग मैं सवा या फिर डेढ़ इंच तक ही ऊपर रखूँगी, इससे ज़्यादा नहीं रखूँगी।
तो यहाँ पर हम अच्छे से इसको अटैच करके यहाँ पर दो सिलाई लगा लेंगे, नीचे वाली किनारी पर ही सिलाई लगाएँगे। डोरी का ध्यान रखते हुए, डोरी नहीं दबनी चाहिए सिलाई में। तो यहाँ पे मैंने दो सिलाइयाँ लगा ली हैं, हमारी चोली भी अटैच हो गई है। तो ये हमारा घेरा और चोली तो हो गए हैं एकदम से रेडी। अब जल्दी से इसकी कैप बना लेते हैं। तो कैप बनाने के लिए मैंने ये ऑर्गेंजा का फैब्रिक ले लिया है और उसके साथ अस्तर भी अटैच कर लिया है। तो चौड़ाई देखते हैं, इसकी चौड़ाई है दो इंच और लंबाई है इसकी साढ़े चार इंच। साढ़े चार इंच लंबाई और दो इंच चौड़ाई। तो अभी मैंने नेट का एक फैब्रिक और काटा हुआ है, नेट की पट्टी जो ढाई इंच चौड़ी रखी है मैंने और लंबाई में रखी है लगभग अठारह इंच। अभी सबसे पहले करेंगे इसको डबल फोल्ड इस तरीके से। डबल फोल्ड करके हम इसकी प्लेट्स बनाएँगे। तो सबसे पहले इस पर सिलाई लगा लेते हैं, बिना सिलाई लगे रुकेगा नहीं क्योंकि। तो डबल फोल्ड करके यहाँ पर मैं लगा लेती हूँ सिलाई, एक सीधी सिलाई लगा लेते हैं इस पर। तो गाइज़ हम इसमें एक सीधी सी सिलाई लगाने के बाद इसकी प्लेट्स बनाएंगे और ये पोशाक एकदम से आप आसानी से बना लेंगे और तीन नंबर चार नंबर के कान्हा जी को एकदम से फिट आ जाएगी। तो यहाँ पे सिलाई लग चुकी है। अभी बनाते हैं इससे प्लेट्स। इस ये हमने जो साढ़े चार इंच लंबाई वाला फैब्रिक लिया था इसके ऊपर रखेंगे इसको और इस तरह से इसमें प्लेट्स डाल लेंगे। सबसे पहले तो इसको मैं यहाँ पर जॉइंट कर लेती हूँ, सुई अंदर चली जाएगी तो ये हिलेगा नहीं ज़्यादा। और अब इसकी हम प्लेट्स बनाएंगे। ये रपट बहुत ज़्यादा रहा है, कुछ छोटा पड़ रहा है यहाँ पे, तो इसीलिए थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, वरना तो आसानी से हो ही जाएगा। तो अभी जल्दी जल्दी से इसकी प्लेट्स बनाते हैं। तीन तीन चार चार प्लेट्स हम एक साथ बना लेंगे क्योंकि हमारे कान्हा जी इंतज़ार कर रहे हैं, वो अपने सखाओं के साथ खेलने गए, उसके बाद पोशाक पहनेंगे एकदम से नई नई आकर के। वैसे भी आज हमारे लाला ने जिद की है कि उन्हें नई पोशाक पहननी है। तो इस तरह से हमारी प्लेट्स बन जाएंगी। यहाँ तक मेरी प्लेट बन गई हैं, बस दो तीन प्लेट्स और बनेंगी। फ्रिल हमारे बनकर तैयार है। तो लास्ट में यहाँ पर डालेंगे और सिलाई को अच्छे से हम लॉक कर देंगे। तो यहाँ पर अब इस तरह से हम फ्रिल को पलटेंगे नीचे की साइड पर, ऊपर मार्जिन को करते हुए। यहाँ पर मैं एक साथ में लेस भी ले रही हूँ बारीक सी, और लेस को लगाकर यहाँ पर हम एक सिलाई लगा लेंगे। अगर अगर आप लेस ना लगाएं तो नॉर्मली भी आप सिलाई यहाँ पर लगा लें बिना लेस के। तो इस तरह से इसको हम करेंगे सीधी साइड अंदर, रॉन्ग साइड उल्टी साइड इसकी बाहर, और इस तरह से दो सिलाई लगा लेंगे हम यहाँ पर। एक पैर का मार्जिन देते हुए यहाँ पर हम दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। तो ऐसी कैप आसानी से बन जाती है, इसमें कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। जो हम पगड़ी या मुकुट वगैरह बनाते हैं उसमें थोड़ी बहुत दिक्कत आती है, लेकिन इसमें बिल्कुल भी नहीं आएगी, ये तो एकदम से आसानी से बन जाएगी। तो यहाँ पे हमारी सिलाई लग चुकी है। तो अभी देख लेती हूँ मैं इसमें साइन मार, एक तो साइन बहुत आ रही है फैब्रिक में, तो इस तरह से दिख नहीं रही है, आपको साइड से दिखाती हूँ, दिखेगी। तो ये हमने सिलाई लगाई है साइड में, दो सिलाई लगाई है। उसके बाद हम इस तरह से दो एक पार्ट को लेंगे, इसके को एक हिस्से में सुई डालेंगे और इस तरह से इसमें हम लंबे लंबे से टाँके लगा लेंगे। यहीं सुई से इसको सिल लेंगे, थोड़ी थोड़ी दूरी पर टाँके लगाकर इस तरह से सिलाई लगा लेंगे।
और जहाँ से हमने स्टार्ट किया था वहाँ तक हम इसे इसी तरह से करेंगे और धागे को पकड़कर अब अच्छे से खींच देंगे और उसके बाद इसमें अच्छे से हम नोट लगा देंगे। तो यहाँ पे हम नोट लगाकर अच्छे से धागे को कट कर देंगे और जो ऊपर एक्स्ट्रा फैब्रिक आएगा उसको भी हम काट देंगे और पकड़ी को हम अब कैप को पलट कर कर लेंगे सीधा। तो यहाँ पे हमारी पोशाक, हमारे कान्हा जी की पोशाक और कैप हो गई है बनके तैयार। तो चलिए दोस्तों, अपने बाबू को ड्रेस पहनाते हैं और उन्हीं से पूछते हैं उनको कैसी लगी। लल्ला लल्ला कहाँ खेल रहे हो? जल्दी से आ जाओ, पोशाक तैयार हो गई है।
हाँ मैया, अभी आया।
आ जाओ तो बाबू, जल्दी से पहले इस वाली पोशाक को उतार देते हैं, फिर नई वाली पहनेंगे जल्दी जल्दी से। तो इस वाली पोशाक को उतार दो। तो अभी ठाकुर जी की मैंने पोशाक ले ली है, इसको इस तरह से गले की तरफ़ से हम बाँध देंगे। इस तरह से डोरी काफ़ी लंबी हो गई थी, थोड़ी छोटी भी आप लगा सकते हैं। इस तरह से हम पीछे ले जाएँगे और इन दोनों को अपोजिट डायरेक्शन में करके हम डोरी को आगे भी बाँध सकते हैं। आप दोबारा से, मैं दोबारा से पीछे ले जाकर ही बाँध दूँगी, या फिर आप चाहे तो डायरेक्ट भी पीछे बाँध दें। तो दोस्तों, अगर आपको पोशाक पसंद आई हो, कान्हा जी की ड्रेस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो हमारे लड्डू तो नई ड्रेस पहनते रहते हैं, नई ड्रेस पहनने के बाद ये हो जाते हैं खुश और थोड़े से मोटे मोटे भी। तो कैप भी मैंने पहना दी है, लेकिन बालों के साथ भी ये आ जाएगी अच्छे से, तो बालों के साथ भी मैं आपको पहना कर दिखा देती हूँ। तो चलो गाइस, अपने बाबू से पूछ लेते हैं कि ये हमारे ठाकुर जी को पोशाक कैसी लगी।
मैया, मैं तो बहुत सुंदर लग रहा हूँ, बहुत प्यारे प्यारा सा लग रहा हूँ मैं तो। भक्तों, आप बताओ जल्दी से कमेंट करके मैं कैसे लग रहा हूँ। मेरी मैया ने तो बहुत ही सुंदर सी पोशाक बनाई है, मैं तो बहुत सुंदर लग रहा हूँ।